Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चार कली पेटीकोट। हम यहाँ चार कली पेटीकोट की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि हमें पेटीकोट बनाने के लिए किन किन मेज़रमेंट की ज़रूरत होगी। तो पेटीकोट बनाने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पर आप इस तरह नोट कर लीजिए, यहाँ हेडिंग डाल लीजिए चार कली पेटीकोट। इसके बाद हम मेजर देख लेते हैं। तो पहले हम पेटीकोट की लंबाई, हमें पेटीकोट की कितनी लंबाई चाहिए वो लंबाई यहाँ पर लिख लेंगे। देखिए यहाँ पर हमारी थर्टी सिक्स इंच की लंबाई है, पेटीकोट की लंबाई हमारी थर्टी सिक्स इंच है। इसके साथ ही यहाँ कोष्टक में मैंने लिखा है यहाँ दो इंच हमें मार्जिन में लेना है। तो आप चाहें तो यहाँ कोष्टक में लिख सकते हैं ताकि आपको ध्यान रहे कि हमें मार्जिन दो इंच रखना है। हम नीचे से फोल्ड करने के लिए इसे दो इंच का मार्जिन रखेंगे। तो हमारी पेटीकोट की जो लंबाई हम निशान लगाएंगे वो थर्टी एट इंच पर लगाएंगे। इसके बाद हमारी आ जाती है कमर। कमर हमारी यहाँ है थर्टी सिक्स इंच। देखिए इसके बाद आ जाती है हमारी कमर पट्टी की लंबाई। कमर पट्टी या चीन, जो बेल्ट हम जिसमें नाड़ी लगाते हैं उसे चीन या कमर पट्टी बोलते हैं। तो उसकी जो चौड़ लंबाई लेंगे हम वो लेंगे थर्टी एट इंच। जो हमारी कमर है, कमर में हम दो इंच प्लस करेंगे। तो जो जितनी हमारी कमर आएगी थर्टी सिक्स इंच हमारी कमर है, हमने दो इंच मार्जिन का यहाँ लिया है तो थर्टी एट इंच हमारी कमर है। तो जो हमारी कमर पट्टी की लंबाई रहेगी वो भी हम थर्टी एट इंच लेंगे। जितनी हमारी कमर होगी उतनी ही हम कमर पट्टी की लंबाई लेंगे। इसके बाद कमर पट्टी की चौड़ाई हम लेंगे दो या ढाई इंच। आप कमर पट्टी की चौड़ाई दो या ढाई इंच रख सकते हैं। इसके बाद देखिए अब हमें कमर किस तरह से निकालनी है। हम कली वाला पेटीकोट बना रहे हैं तो कली की कमर हम किस तरह से निकालेंगे इसका एक फार्मूला यहाँ है। इस तरह से आप नोट कर लीजिए कली की कमर निकालने का फार्मूला। देखिए कमर पट्टी की साइज़, कमर पट्टी का साइज़ प्लस सिक्स इंच। कमर पट्टी हमारी जो हमने ये कमर पट्टी या चीन या बेल्ट जो हमने निकाला था उसकी साइज़ प्लस सिक्स इंच मार्जिन। हमें जो कमर हमारी है, कमर पट्टी की लंबाई जो है उसमें छः इंच का मार्जिन रखना है। ये हमारा छः इंच सिलाई मार्जिन है। तो देखिए यहाँ पर हमारी कमर पट्टी की लंबाई है थर्टी एट इंच प्लस हमारा सिक्स इंच सिलाई मार्जिन है। इन दोनों को हम प्लस करेंगे तो हमारा आ जाता है फोर्टी फोर इंच। हमें कमर पट्टी की साइज, कमर पट्टी की लंबाई, जो कमर पट्टी की लंबाई हमने ली है वो प्लस सिक्स इंच सिलाई मार्जिन और भागित यहाँ पर फोर, फोर से हमें डिवाइड करना है। इस तरह से आप यहाँ फॉर्मूला लिख लीजिए। तो देखिए thirty eight inch plus six inch margin का हमने यहाँ प्लस कर लिया है तो 44 इंच। अब हमें इसे चार से डिवाइड करना है। अब इसे चार से क्यों डिवाइड करेंगे, हम यहाँ चार कली का पेटीकोट बना रहे हैं तो हम इसे चार से डिवाइड कर देंगे। अगर हमें यहाँ छः कली का पेटीकोट बनाएंगे तो हम सिक्स से इसको डिवाइड करेंगे, 44 को हम छः से डिवाइड कर देंगे। मतलब जितनी कली का हम पेटीकोट बना रहे हैं उस उसी से हम इसे यहाँ पर डिवाइड करेंगे। तो फोर्टी फोर में हम फोर्टी फोर को हम फोर से डिवाइड कर देंगे तो इसका आ जाएगा इलेवन इंच। जो हमारी कमर, एक कली की कमर होगी वो ग्यारह इंच की होगी। देखिए की कमर आएगी ग्यारह इंच। एक कली की कमर की चौड़ाई हम रखेंगे ग्यारह इंच। तो देखिए इस तरह से आप यहाँ ये नोट कर लीजिए। इसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पर ड्राफ्टिंग पर। देखिए यहाँ पर सिंपल सा आपको ड्राफ्टिंग पर मैं समझाती हूँ कि किस तरह से हम कपड़े पर निशान लगाएंगे। मान लीजिए ये हमारा टू फोल्ड कपड़ा है। सबसे पहले हमें कपड़े को दो भाग में फोल्ड करने करना है। पेटीकोट बनाने के लिए नॉर्मल साइज़ में आपको कम से कम दो मीटर कपड़े की आवश्यकता होगी। अगर आपको बड़ा साइज़ का पेटीकोट बनाना है तो फिर आपको सवा दो या ढाई मीटर कपड़ा लग सकता है। तो सबसे पहले हम कपड़े को दो भाग में फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद हम देखिए इस तरह सबसे पहले उसकी लंबाई पर निशान लगाएंगे। हमारी पेटीकोट की जितनी भी लंबाई है उसको उस पर हम निशान लगा लेंगे। तो हमारी पेटीकोट की लंबाई यहाँ पर है थर्टी एट इंच, तो हम थर्टी एट इंच पर इस तरह से लंबाई में निशान लगा लेंगे। इसके बाद हम कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए हम यहाँ पर हमने एक कली की कमर की चौड़ाई, जो कली की कमर की चौड़ाई जो हमने निकाली थी फार्मूला लगाकर, वही हम इलेवन इंच यहाँ पर निशान लगाएंगे। कली की कमर की चौड़ाई, जो हमारी कमर निकली है कली की, एक कली की जो कमर निकली है हमारी ग्यारह इंच निकाली है हमने यहाँ पर, तो ग्यारह इंच पर इस तरह से हम चौड़ाई में निशान लगा देंगे। इसके बाद एक निशान यहाँ लगाने के बाद दूसरा निशान हम इस तरह से कॉर्नर पर, हमने यहाँ पर ग्यारह इंच का निशान लगाया, ऐसे ही हम दूसरी साइड यहाँ कॉर्नर पर निशान लगाएंगे कमर का। तो यहाँ कमर का हम ग्यारह इंच का निशान यहाँ भी लगाएंगे। देखिए इस तरह से एक निशान हम इस कॉर्नर पर और इस एक निशान इस कॉर्नर पर लगाएंगे। ये जो साइड रहेगी ये हमारे पेटीकोट का घेरा रहेगा। निशान हमने कमर का ग्यारह इंच का यहाँ लगा लिया और एक हमने यहाँ ग्यारह इंच का निशान लगाएंगे। अब इसके बाद इन दोनों निशानों को इस तरह से स्केल रखकर हम मिला देंगे। देखिए इस तरह से दोनों निशानों को हमें मिला देना है। अब ये वाली जो साइड है हमारी पेटीकोट का घेरा है, दो कली हमें यहाँ से मिलेगी और दो कली हमें इस साइड से मिलेगी, तो हमारा ये चार कली का पेटीकोट बनेगा। देख देखिए हमारे कपड़े की जितनी चौड़ाई रहेगी उतना ही घेरा यहाँ पर हमें मिलेगा। आप चाहें तो इसे कम कर सकते हैं। इस तरह से हम यहाँ पर निशान लगा ले, बस हमें ये दोनों निशान ही लगाने हैं। इस तरह से हमें दो कली यहाँ से और दो कली इस साइड से मिल जाएगी। इसके बाद हम देख लेते हैं कमर पट्टी। हमने जो कमर पट्टी की लंबाई निकाली थी वो थी हमारी थर्टी एट इंच। तो इस तरह से ढाई इंच चौड़ी और 38 इंच लंबाई में हम यहाँ पर कमर पट्टी निकालेंगे। इस तरह से आप बना लीजिए, आपको ध्यान रहेगा। ये तो इस तरह से हमारी चार कली की पेटीकोट की यहाँ पर ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी कंप्लीट हो चुकी है। आई होप आपको मेरा ये छोटा सा video पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा video पसंद आया तो video को लाइक कीजिए और मेरे channel को subscribe कीजिए। Thank you for watching.